नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Gk Sansar पे। आज के इस वीडियो सेशन में हम सब कंप्यूटर से जुड़े इंपॉर्टेंट 150 प्लस फैक्ट्स को डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ इन फैक्ट्स को देखने के बाद 40 एमसीक्यू को कवर करेंगे जो कि इन्हीं फैक्ट्स से रिलेटेड होगा। तो आप बिना स्किप के एंड देखिएगा क्योंकि आपके सभी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा ये वीडियो, तो आप एंड देखिएगा। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कंप्यूटर के बारे में। कंप्यूटर क्या है? एक मशीन है। कैसा मशीन है? इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। ठीक है, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। आधुनिक कंप्यूटर के पिता किसे कहा जाता है? चार्ल्स बैबेज को। और ये क्या थे? गणितज्ञ थे। अबेकस नामक यंत्र का जो आविष्कार हुआ था वह चीनियों के द्वारा किया गया था, चीन में हुआ था। कैलकुलेटर का आविष्कार 1642 में किया गया था और ये पास्कल के द्वारा किया गया था जो कि एक फ्रांसीसी थे। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का जो आविष्कार है वो 1946 में किया गया था, याद रखिएगा। और ये किया था जेपी एकर्ट ने। किसने किया था? जेपी एकर्ट ने। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर जो था उसका नाम क्या था? ईनिएसी। ठीक है, आईबीएम पीसी का आविष्कार 1981 में किया गया था और ये किया गया था विलियम सी लायथ के द्वारा। ठीक है, आईबीएम पीसी का जो आविष्कार है 1981 में किया गया था विलियम सी लायथ के द्वारा। एनालिटिकल इंजन का जो आविष्कार हुआ था 1833 में, यानी कि 1833 में किया गया था। कंप्यूटर अपने परिणामों को भविष्य हेतु जो सुरक्षित रखता है वो कहाँ रखता है? मेमोरी में रखता है। कंप्यूटर में मेमोरी स्थित होता है कहाँ पे? सीपीयू में। और सीपीयू को हम क्या कहते हैं? ब्रेन ऑफ कंप्यूटर। ठीक है, सीपीयू का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म जो होता है वो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। इस चीज को आप जानते हैं अच्छे से। चलिए अब जानते हैं मेमोरी। मेमोरी जो होता है दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का, एक प्राइमरी मेमोरी, एक सेकेंडरी मेमोरी। लेकिन हम प्राइमरी मेमोरी की बात करें तो इसमें भी दो प्रकार का मेमोरी होता है। ठीक है, कंप्यूटर स्क्रीन पर छोटी टिमटिमाती रेखा क्या कहलाता है? तो एक कर्सर कहलाता है। क्या कहलाता है? कर्सर। ठीक है, ये जो आप देखते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर छोटी सी टिमटिमाती रेखा होती है, है ना, इस तरह से, वो क्या होता है? कर्सर होता है। चलिए, सेकेंडरी मेमोरी जो होता है वो कितने प्रकार का होता है? चार प्रकार का होता है। ठीक है, याद रखिएगा, प्राइमरी मेमोरी दो प्रकार का और सेकेंडरी मेमोरी चार प्रकार का होता है। रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? विस्तृत रूप अगर देखा जाए तो क्या होता है? Random access memory. RAM stand for random access memory. वहीं अगर हम रोम की बात करें तो रोम का जो फुल फॉर्म होता है होता है read only memory. RAM stand for random access memory, ROM stand for read only memory. Keyboard है ना, जिसको आप सब यूज करते हैं, तो कीबोर्ड में जो बटन की संख्या होती है वो कितनी होती है? तो जनरली आप देखेंगे तो कीबोर्ड में जो बटन की संख्या होती है वह 101 होती है। और कुछ वैसे भी आते हैं जो स्मार्ट कीबोर्ड हो जो होते हैं उनकी संख्या जो होती है one five to one hundred ten के बीच भी होता है। ठीक है, चलिए, कीबोर्ड का दूसरा नाम क्या है? कुंजी का पटल। ठीक है, कुंजी का पटल कहा जाता है कीबोर्ड को दूसरे नाम में। ठीक है, दूसरे नाम अगर आपको पूछा जाए कीबोर्ड का तो कुंजी का पटल, क्योंकि की, की मतलब क्या होता है? कुंजी हिंदी में देखते हैं तो, और पटल मतलब कि जिसपे है। ठीक है, तो इसलिए कुंजी का पटल भी कहा जाता है। कंप्यूटर बंद करने की प्रक्रिया क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है शट डाउन। हम सब क्या कहते हैं? कंप्यूटर बंद करना, तो इसका मतलब शट डाउन कर दो, यही कहते हैं ना कि कंप्यूटर को शट डाउन कर दो। चलिए आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर चा, चालू करने की जो प्रक्रिया है वह क्या कहलाता है? बूटअप। देखिए, बंद करने की प्रक्रिया शट डाउन और चालू करने की प्रक्रिया बूटअप कहलाता है। कंप्यूटर का ब्रेन किसे कहते हैं? सीपीयू को। अभी हम लोगों ने देखा था। मॉनिटर को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है वीडीयू। मॉनिटर को क्या कहा जाता है? वीडीयू, क्योंकि ये विजुअल डिस्प्ले यूनिट होता है, इसी वजह से हम इसे वीडीयू कहते हैं। ठीक है, आप सबको पता है कि कंप्यूटर के जो पार्ट होते हैं सबको मिलाकर कहा जाता है। ये मॉनिटर होता है, सीपीयू होता है, कीबोर्ड होता है, यहाँ पे आपका माउस होता है। तो इन सबको हम क्या कहते हैं, मिला करके क्या कहते हैं, कंप्यूटर कहते हैं। और अगर अलग-अलग पूछा जाए तो मॉनिटर, सीपीयू, कीबोर्ड, माउस, इस तरह से हम इसको कहते हैं, है ना। चलिए, फंक्शन कीज की संख्या कितनी होती है? फंक्शन कीज आप अपने कीबोर्ड में देखेंगे, अगर आपके पास लैपटॉप है या आपके पास डेस्कटॉप है तो कीबोर्ड जो होता है उसमें आप देखेंगे कि फंक्शन कीज यानी कि एफ वाला जो लिखा रहता है F one, F two, F three, इसकी संख्या कितनी होती है? तो आप देखेंगे तो बारह होती है, एफ ट्वेल्व तक होती है। फोटोन का सबसे पहले प्रयोग किया गया था, किसके लिए किया गया था भाई? तो किया गया था मेन फ्रेम कंप्यूटर के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं एमसीआईआर का शाब्दिक अर्थ क्या है। MCIR stand for what? तो ये होता है मैग्नेटिक कैरेक्टर इंक रिकॉग्नाइजेशन। ठीक है, क्या होता है? Magnetic character ink recognition. इससे क्या होता है कि आप देखेंगे कि आप अगर यूज करते हैं क्या डेबिट कार्ड, तो उसमें आपको एक मैग्नेटिक रहता है, एमसीआईआर लगा रहता है ना, तो MCIR stand for magnetic character ink recognition. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलने की विधि क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है डिजिटलाइजेशन। और आपको मैं बता दूं कि जो डीटीएच हम घर में यूज करते हैं वो क्या करता है, एनालॉग सिग्नल को कैच करता है और उसको डिजिटल सिग्नल में क्या करता है, कन्वर्ट करता है। भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर जो है वो सिद्धार्थ है। ए एस सी टू में एक कैरेक्टर किसके बराबर होता है? तो आठ बाइट्स के बराबर होता है, एट बाइट्स के बराबर होता है। चुंबकीय डिस्क पर किसकी परत होती है? तो होता है आयरन ऑक्साइड का। किसका होता है? आयरन ऑक्साइड का। बाइनरी नंबर सिस्टम में जो प्रयोग होता है वह कितना होता है? जीरो और वन का होता है। ठीक है, जीरो और वन का होता है। वन के बी किसके बराबर होता है? तो दस सौ चौबीस बाइट्स के बराबर होता है। याद रखिएगा दस सौ चौबीस बाइट जो होता है वह एक के बी के बराबर होता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
इसके बाद जो आता है वो आता है कि प्रथम डिजिटल कंप्यूटर, पहला डिजिटल कंप्यूटर अगर था वो कौन सा था भाई? तो वो था यूनिवेक, है ना। कौन सा था? यूनिवेक। नॉर्टन क्या है? एक एंटीवायरस टूल है। वायरस क्या होता है? एक प्रोग्राम होता है, ठीक है। वायरस क्या है? एक प्रोग्राम है। कंप्यूटर डंप होने का कारण क्या है? वायरस। वायरस की वजह से ही कंप्यूटर डंप होता है। कंप्यूटर का आईसी चिप्स बना होता है। आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट जो होता है वह किस चीज का बना होता है? सिलिकॉन का बना होता है। W W W stand for what? World wide web. World wide web का आविष्कार जो हुआ था 1989 टू 90 के बीच में हुआ था, उन्नीस सौ नवासी नब्बे के बीच में हुआ था। भारत की सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? बेंगलोर, ठीक है। बेंगलोर को भारत का सिलिकॉन वैली भी कहा जाता है। वर्ल्ड वाइड वेब क्या है? एक इंटरनेट सर्विस है। अगर आप कहीं भी मान लीजिए कोई चीज को सर्च करना है वर्ल्ड वाइड में, तो आप क्या करते हैं? डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट लगाते हैं, लगाते हैं ना। चलिए, जॉन नेपियर ने लघुगणक का आविष्कार किया था, ये कब किया था? 1614 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सीडी रोम का शाब्दिक अर्थ क्या है? CD ROM stand for compact disc read only memory. CD stand for what? Compact disc और रोम रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। फ्लॉपी का साइज जो होता है वो कितना होता है? तो ये होता है तीन दशमलव दो पाँच इंच से लेकर पाँच दशमलव दो पाँच इंच तक। हार्ड डिस्क होता है सेकेंडरी मेमोरी, ठीक है। हार्ड डिस्क क्या होता है? सेकेंडरी मेमोरी होता है। हम लोगों ने देखा मेमोरी दो प्रकार का होता है, तो हार्ड डिस्क जो है वो सेकेंडरी मेमोरी के अंतर्गत आता है, प्राइमरी के अंतर्गत नहीं आता। विश्व का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क कौन सा है भाई? वो है इंटरनेट। क्या है? इंटरनेट। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंपल है लेकिन आपको जानना चाहिए। विश्व का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क आपसे पूछा जाए तो वो है इंटरनेट। सीपीयू और मेन मेमोरी के गति को समान रखने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? कैचे मेमोरी का किया जाता है, है ना। हम लोग क्या करते हैं, अगर कंप्यूटर स्लो हो जाता है तो हम सब उसे क्या करते हैं, कैचे को हटाते हैं, कैचे को रिमूव करते हैं, तो स्पीड क्या होती है, बढ़ जाती है, बढ़ती है ना। चलिए, कंप्यूटर नेटवर्क में संपर्क तोड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाता है? तो कहलाता है लॉग आउट। जब आप जुड़ते हैं तो लॉग इन और जब आप हटते हैं तो लॉग आउट। लैन का पूर्ण रूप क्या है? लोकल एरिया नेटवर्क। लैन है ना, LAN stand for local area network. Computer की प्रोसेसिंग गति को किसमें मापा जाता है? मेगाहर्ट्ज में। याद रखिएगा, कंप्यूटर की जो प्रोसेसिंग गति है उसको हम क्या में मापते हैं? मेगाहर्ट्ज में मापते हैं। W A N stand for what? तो ये वाइड एरिया नेटवर्क कहलाता है, ठीक है। LAN local area network, WAN wide area network. Bharat का सर्वाधिक शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो है परम।
परम पद जो संबंधित है वह किससे संबंधित है? कंप्यूटर से। एशिया का दूसरा सबसे बड़ा कंप्यूटर कौन सा है? वो है परम एक हजार। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कंप्यूटर के मशीनरी उपकरण जो है वो है हार्डवेयर। ठीक है, बाकी तो सॉफ्टवेयर ही होते हैं, है ना। लैन प्रयुक्त होता है अस्थायी क्षेत्र के नेटवर्क के लिए, यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क है तो अस्थायी क्षेत्र के लिए यूज होगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट फैक्ट्स देख लेते हैं। डॉस का अर्थ क्या होता है? तो डॉस स्टैंड फॉर डिस्क संचालन प्रणाली। ठीक है, कंप्यूटर गणितीय क्रियाकलाप करता है रजिस्टर्स में। किसमें करता है? रजिस्टर्स में। ठीक है, डाटा को सुरक्षित रखने का जो तरीका है वो क्या है? बैकअप प्लान। ठीक है, आप बैकअप ले लीजिए, वो डेटा को सुरक्षित रखने का सबसे इजीएस्ट और सबसे सेफेस्ट तरीका है। वायरस होता है, क्या होता है, कैसा प्रोग्राम होता है? हम लोग देखा वायरस क्या होता है, एक प्रोग्राम होता है लेकिन डिस्ट्रक्टिव प्रोग्राम होता है। एमएस वर्ड का एक्सटेंशन होता है, कैसा में होता है? एमएस वर्ड ये डॉक फॉर्मेट में होता है, है ना। आपको डॉक में भी होगा या फिर डॉस में भी होगा, डीओसीएस। ठीक है, फैट का अर्थ क्या होता है भाई? तो FAT stand for file allocation table. आप देखते हैं कि अगर आप मान लीजिए कि अपने फ़ोन की मेमोरी या जो चीफ होती है पेन ड्राइव, जब आप इंटर करते हैं लैपटॉप या पीसी में तो फैट दिखाता है। FAT stand for what? File allocation table. ठीक है, चलिए आगे देखिए, वर्कशीट पर अधिकतम कॉलम्स और रोज की संख्या कितनी होती है? तो 1024 और 1025। ठीक है, वर्कशीट पर अधिकतम कॉलम्स और रोज की जो संख्या होती है वह 1024 और 1025 होती है। लाइन प्रिंटर की गति की इकाई क्या है? तो यह लाइन प्रति मिनट। लाइन प्रिंटर जो होती है उसकी गति लाइन प्रति मिनट होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और, और फैक्ट को हम देख लेते हैं। चलिए आगे हमारा जो है यहाँ पे नॉट गेट पूर्ण करता है किसको? इनपुट को। किसको करता है? इनपुट को। मेन का पूर्ण रूप होता है, मैन का पूर्ण रूप क्या होता है? Multinational area network. M A N stand for multinational area network. Internet पर भेजा जाने वाला संदेश क्या कहलाता है? ईमेल कहलाता है। ठीक है, पावर पॉइंट का निर्माण की, किस कंपनी ने किया है? तो माइक्रोसॉफ्ट। याद रखिएगा, जो हम सब एम एस वर्ड देखते हैं, पावर पॉइंट देखते हैं, ये सब किसका निर्माण किया हुआ है? माइक्रोसॉफ्ट का किया हुआ है। कंप्यूटर अशुद्धि यानी कि कंप्यूटर में जो एरर होता है उसको हम क्या कहते हैं? बग कहते हैं। क्या कहते हैं? बग। सोर्स प्रोग्राम क्या है? एक उच्च स्तरीय भाषा में लिखे हुए प्रोग्राम का मशीनी भाषा में रूपांतरण है। हार्ड डिस्क की स्पीड जो होती है वह 3600 चक्र प्रति मिनट होता है।
अब देखिए अगला जो पॉइंट है वो है एच टी टी पी का पूरा नाम क्या है, यानी कि H T T P stand for what? Hyper text transfer protocol. ठीक है, H T T P stand for hyper text transfer protocol और H T M L stand for what? Hyper text markup language, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे आपको मिल भी गया H T M L stand for what? Hyper text markup language. Disk की घूर्णन गति होती है 150 से लेकर 250 चक्र प्रति मिनट। कोबाल भाषा का जो उपयोग होता है वह व्यवसायिक कार्य में होता है। किसमें होता है? व्यवसायिक कार्य में, कमर्शियल यूज में होता है। कंप्यूटर का मुख्य पृष्ठ जो होता है वो क्या कहलाता है? डेस्कटॉप, है ना। आप जो भी एप्लीकेशन रखते हैं जिसका आपका फोल्डर दिखता है या फिर जो आप शॉर्टकट जो आपका क्रिएट होता है वो कहाँ पे होता है? डेस्कटॉप पे होता है, डेस्कटॉप पे होता है। जॉयस्टिक का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? ये करते हैं गेमिंग के लिए, गेम खेलने के लिए। पीसी का अर्थ क्या है? PC means personal computer. PC stand for what? Personal computer. चलिए, कंप्यूटर का डेटा का अर्थ क्या है? इंफॉर्मेशन, है ना। कंप्यूटर डेटा का मतलब क्या है? इंफॉर्मेशन। सबसे पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस कौन सा था? एबेकस था। कौन सा था? एबेकस था। ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को। ए एल यू का पूर्ण रूप क्या है? तो arithmetic logical unit. A L U stand for arithmetic logical unit. आगे बढ़ते हैं। Mouse, keyboard, joystick, light pen, ये सभी क्या है? इनपुट डिवाइस है, याद रखिएगा ये सभी क्या है? इनपुट डिवाइस है। आईबीएम का पूर्ण रूप क्या है? International business machine. IBM stand for what? International business machine. अब देखिए हार्ड डिस्क की गति मापी जाती है, ये मापा जाता है आरपीएम में। ठीक है, किसमें? आरपीएम। पहला कंप्यूटर लैंग्वेज कौन सा था? फोर्टन था। कौन सा था? फोर्टन था। चलिए आगे देखते हैं। कंपाइलर का प्रयोग होता है हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में बदलने के लिए। कंपाइलर का यूज हम क्यों करते हैं? हाई लेवल लैंग्वेज जो होता है उसको मशीन लैंग्वेज में हम बदलने के लिए यूज करते हैं। द्विआधारी अंकन पद्धति, पद्धति के दो अंक हैं, वो कौन से हैं? बाइनरी का पूछा गया आपको, जीरो और वन, हम लोगों को देखा। डॉस और विंडोज है, क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम। डॉस और विंडोज जो है क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है। फाइल का नाम अधिकतम हो सकता है कितना? आठ कैरेक्टर का। याद रखिएगा फाइल का जो नाम है अधिकतम आठ कैरेक्टर का हो सकता है। फाइल के एक्सटेंशन में जो होते हैं वो तीन कैरेक्टर होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। लोटस क्या है? कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है। लोटस क्या है? कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है। वाई के टू समस्या संबंधित है किससे? कंप्यूटर से। एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? एट बिट्स होते हैं, ठीक है। एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं?
एक एट बिट्स होते हैं। One byte is equal to eight bits. Computer परम एक हज़ार को विकसित किसने किया है? सी डैक ने किया। किसने किया है? सी डैक ने, याद रखिएगा। कंप्यूटर की असेंबली भाषा जो है वह कैसी है? द्विआधारी संख्या, जीरो और वन। हम लोगों ने देखा ना। फ्लॉफी क्या है? एक मेमोरी डिवाइस है। फ्लॉफी क्या है? एक मेमोरी डिवाइस है। 3.25 इंच के फ्लॉपी में आंकड़ा को हम क्या कर सकते हैं? स्टोर कर सकते हैं। तो आप लोगों ने देखा ये था इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अब हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो कि हम लोगों ने जो फैक्ट्स देखा उससे रिलेटेड होगा, जिससे कि आपने जो भी फैक्ट पढ़ा उसकी रिवीजन हो जाएगी और यहाँ से आप एग्जाम में इन क्वेश्चन के थ्रू आप सॉल्व भी कर पाएंगे। तो चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन की तरफ और वन बाय वन सभी क्वेश्चंस को देखते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपके लिए जो है, आधुनिक कंप्यूटर के पिता किसे कहा जाता है? अभी आप लोगों ने फैक्ट्स को ध्यान से देखा है तो इजीली आप इन प्रश्नों का आंसर कर पाएंगे। आधुनिक कंप्यूटर के पिता जो कहा जाता है वह किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को। और ये क्या थे? एक गणितज्ञ थे। सोलह सौ बयालीस में कैलकुलेटर का आविष्कार किसने किया था? फटाफट आप सब आंसर कीजिए। सोलह सौ बयालीस में कैलकुलेटर का जो आविष्कार है वो किसके द्वारा किया गया था? पास्कल के द्वारा किया गया था। और ये कहाँ के रहने वाले थे? फ्रांस के। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? जेपी एकर्ट ने किया था। किसने किया था? जेपी एकर्ट ने किया था। तो हम लोगों ने जो भी पढ़ा है ना, यहाँ पे रिवाइज इजीली कर पाएंगे। तो आप सब ध्यान से क्वेश्चंस को देखिए और खुद भी ट्राई कीजिए जवाब देने का। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। आईबीएम पीसी का आविष्कार किसने किया था? इंटरनेशनल बिजनेस मशीन जो पीसी है इसका आविष्कार किसने किया था? फटाफट आप देखिए, तो इसका आविष्कार किया था विलियम सी लायथ ने। किसने किया था? विलियम सी लायथ ने। कंप्यूटर अपने परिणामों को भविष्य के लिए कहां सुरक्षित रखता है? कहां पर रखता है? कहां पर रखता है? मेमोरी में, है ना। कहां पर रखता है? मेमोरी में रखता है। सीपीयू का पूरा नाम क्या है? सीपीयू का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। हम लोगों ने देखा, बहुत फास्ट कीजिए, है ना। चलिए, रैम का विस्तृत रूप क्या है, यानी रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो रैम स्टैंड फॉर क्या? What? Read access memory, random access memory या क्या? चलिए फटाफट आंसर कीजिए। तो इसका सही आंसर जो रहेगा आपका वो रहेगा random access memory. RAM stand for random access memory, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कीबोर्ड में बटनों की कुल संख्या कितनी होती है? तो कितनी होती है भाई? हम लोगों ने देखा एक सौ एक होती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। रोम का विस्तृत रूप क्या है? ROM stand for what?
ROM stand for what? हम लोगों ने देखा रैम देखा, random access memory, ROM read only memory. यहाँ पे आपका ऑप्शन सी सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या दस। कीबोर्ड का दूसरा नाम क्या है? कीबोर्ड का दूसरा नाम क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हम लोगों ने क्वेश्चन को किया है, तो है कुंजिका पटल, कुंजिका पटल कहलाता है। चलिए कंप्यूटर का ब्रेन किसको कहा जाता है? हम लोगों ने देखा कंप्यूटर का जो ब्रेन कहलाता है वो सीपीयू कहलाता है, ठीक है। CPU, CPU stand for what? Central processing unit, और इसको हम क्या कहते हैं? कंप्यूटर का ब्रेन। मॉनिटर को और क्या कहा जाता है? कंप्यूटर हम लोग को बात जब करते हैं तो हम लोग जो देखते हैं, जो मॉनिटर करते हैं चीज़ों को, कहाँ पे करते हैं? मॉनिटर पे करते हैं। तो मॉनिटर को और क्या कहा जाता है? Video. Video stand for what? देखिए वीडियो विजुअल डिस्प्ले यूनिट है ना, तो यहाँ पे वीडियो सही जवाब रहेगा। चलिए अगला प्रश्न कर लेते हैं, प्रश्न संख्या तेरह। चलिए ये रहा आपके स्क्रीन पर प्रश्न संख्या तेरह। फंक्शन की की संख्या कितनी होती है? आप लोग भी थोड़ा जवाब थोड़ा फटाफट दीजिए। फंक्शन की की संख्या कितनी होती है भाई? बारह होती है, जो कि एफ वन से स्टार्ट होता है, एफ ट्वेल्व तक रहता है, है ना। भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर कौन सा है? भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर सिद्धार्थ। कौन सा है? सिद्धार्थ है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न कर लेते हैं। फाइल एक्सटेंशन में कितना कैरेक्टर होता है? कितना होता है? फटाफट आप सब भी साथ में कीजिए, क्योंकि आप लोगों ने अभी देखा है इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे कंप्यूटर से रिलेटेड। तीन होता है। कितना होता है? तीन होता है। चलिए बाइनरी नंबर कौन से होते हैं भाई? बाइनरी नंबर जो होता है वो जीरो और वन होता है। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। वन के बी, देखिए के बी और बाइट दोनों में डिफरेंस है। के बी जो है वो किलो बाइट है, ठीक है। तो एक किलो बाइट जो होता है वो किसके बराबर होता है? तो होता है किसके? देखिए फटाफट। चलिए बहुत अच्छा, यहाँ पे दस सौ चौबीस बाइट्स होगा, ठीक है। दस सौ चौबीस बाइट्स बराबर एक किलो बाइट, ठीक है। और दस सौ चौबीस किलो बाइट बराबर एक क्या होता है? मेगाबाइट, ठीक है। और दस सौ चौबीस मेगाबाइट जो है इसके बराबर क्या होता है? एक गीगाबाइट। और दस सौ चौबीस गीगाबाइट बराबर क्या होता है? एक टेराबाइट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रथम डिजिटल कंप्यूटर कौन सा था? पहला डिजिटल कंप्यूटर वो कौन सा था भाई? हम लोगों ने देखा है, तो था आपका कौन सा? यूनिवेक। चलिए आगे देखते हैं वायरस क्या होता है। वायरस जो है क्या होता है? तो वायरस क्या है? एक प्रोग्राम होता है, है ना, प्रोग्राम होता है जो कि कंप्यूटर में बग लाता है। चलिए कंप्यूटर का आईसी चिप्स किसका बना होता है? कंप्यूटर का जो आईसी चिप्स है वो किसका बना होता है? हम लोगों ने देखा अभी सिलिकॉन का बना होता है। किसका होता है? सिलिकॉन का बना होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। विश्व का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क कौन सा है? अभी देखा हम लोगों ना, कौन सा है? इंटरनेट है। कौन सा है? इंटरनेट। इंटरनेट जो है विश्व का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क है। चलिए अब देखिए यहाँ पे आपका है, यहाँ पे हटा हुआ है, मैं आपको टाइप कर दूं, ठीक है, कंप्यूटर।
कंप्यूटर से संपर्क तोड़ने की जो क्रिया होती है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है आपका कौन, क्या? लॉग आउट। क्या कहलाता है? लॉग आउट। और जोड़ने की प्रक्रिया लॉग इन। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर कौन सा है? भारत का शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर की अगर हम बात करते हैं तो वह है परम। ठीक है, चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर के मशीनी उपकरण क्या है? कंप्यूटर के मशीनी उपकरण जो है वह क्या है? देखिए अगर मशीनी की बात हुई तो वो हार्डवेयर की बात हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन बी सही रहेगा। चलिए आगे देखते हैं। इंटरनेट पर भेजा जाने वाला संदेश जो है क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है आपका क्या? देखिए ईमेल कहलाता है। जीमेल क्या है? ये आपका गूगल के द्वारा प्रोवाइड किया गया मेल है, इलेक्ट्रॉनिक मेल। लेकिन हम लोग जो इंटरनेट में भेजने वाला संदेश होता है उसको ईमेल कहते हैं। ईमेल जो है किसी भी लोग को हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक संदेश भेजते हैं। और ये जीमेल जो है कंपनी के द्वारा इसको एस्टेब्लिश की गई है, इसलिए इसको जीमेल कहा जाता है, गूगल के द्वारा। ठीक है, जीमेल। लेकिन हम याद रखना है हम सबको कि इंटरनेट पे भेजने वाला संदेश जो है उसको हम ईमेल कहते हैं। कंप्यूटर अशुद्धि क्या कहलाती है? देखिए कंप्यूटर अशुद्धि जो होती है, कंप्यूटर एरर जो होता है वो बग कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाता है? बग कहलाता है। अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत आसान प्रश्न आपके लिए है, हार्ड डिस्क की स्पीड कितनी होती है? जो अभी आप लोगों ने देखा ना, वही यहाँ पे आपको पूछा गया सारा कुछ क्वेश्चन के थ्रू। हार्ड डिस्क की स्पीड कितनी होती है? प्रश्न संख्या 27 है, तो वो कितनी होती है? 3600 सीपीएम। ठीक है, चक्र प्रति मिनट, 3600 साइकिल पर मिनट होता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। एचटीटीपी का पूर्ण रूप क्या है? HTTP stand for what? तो आपको पता है HTTP stand for what? Hypertext transfer protocol. HTTP stand for what? Hypertext transfer protocol. ठीक है, यहाँ पे कहाँ पे है हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल? तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये है आपका ए में। ठीक है, चलिए 29 नंबर देखिए, एचटीएमएल का पूर्ण रूप क्या है? HTML stand for what? Hypertext markup language. Hypertext markup language. तो यहाँ पे देखिए हाइपरटेक्स्ट मेकअप है, तो ध्यान दीजिएगा हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ठीक है, कंप्यूटर का मुख्य पृष्ठ क्या कहलाता है? तो देखिए कंप्यूटर का जो मुख्य पृष्ठ होता है, जैसे कि आप ये आपका मॉनिटर है, तो मॉनिटर पे जो मुख्य पेज होता है, ठीक है, जिसको होम पेज भी आप कहते हैं ना, मुख्य पेज जो है इसको हम क्या कहते हैं? डेस्कटॉप कहते हैं। क्या कहते हैं? डेस्कटॉप कहते हैं। ठीक है, चलिए डब्ल्यू डब्ल्यू का अर्थ क्या है? डब्ल्यू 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 का जो अर्थ है वो क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब। तो यहाँ पे क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब, आपका ऑप्शन ए सही रहेगा। चलिए प्रश्न संख्या 32 कर लेते हैं। सबसे बड़ा कैलकुलेटिंग डिवाइस कौन सा था? सबसे बड़ा कैलकुलेटिंग डिवाइस जो था वो कौन सा था? वो था एबेकस। कौन सा था? एबेकस।
एएलयू का विस्तृत रूप क्या है, यानी कि एएलयू का फुल फॉर्म क्या है? तो ALU stand for what? Arithmetic logical unit. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन डी जो है सही होगा। ठीक है, चलिए, फाइल का अधिकतम कितना कैरेक्टर होता है? फाइल का जो नाम होता है वो अधिकतम कितना कैरेक्टर का हो सकता है? हम लोगों ने अभी देखा है कितना होता है, साथ में आप सब भी कीजिए, ऑप्शन सी यहाँ पे सही रहेगा आठ। वाई के टू समस्या किससे संबंधित है भाई? ये कंप्यूटर से संबंधित है। किससे है? कंप्यूटर से। चलिए, बहुत आसान है आपके लिए, एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? एक बाइट, अभी हम लोगों ने देखा था कि दस सौ चौबीस बाइट्स, ठीक है, बराबर क्या होता है? एक किलो बाइट होता है, केबी होता है। लेकिन यहाँ पूछा गया एक बिट में, सॉरी, एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? फटाफट आप देखिए कितने होते हैं, अभी देखा ना हम लोगों ने आठ। एशिया का दूसरा सबसे बड़ा कंप्यूटर कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो है आपका कौन सा? परम एक हजार। कौन सा है? परम एक हजार। मेमोरी कितने प्रकार के होते हैं? मेमोरी कितने प्रकार के होते हैं? एक प्राइमरी मेमोरी, दूसरा सेकेंडरी मेमोरी, तो कितना होता है? दो होता है। प्राइमरी मेमोरी होता है दो तरह का और सेकेंडरी मेमोरी कितने तरह का होता है? चार तरीके का। भारत के सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? तो है आपका बेंगलोर। बेंगलुरु को हम क्या कहते हैं? सिलिकॉन वैली कहते हैं इंडिया का। अब देखिए आईबीएम का पूर्ण रूप क्या है, यानी आईबीएम का फुल फॉर्म क्या है? अभी हम लोगों ने देखा था आईबीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, जो कि यहाँ पे आपका ऑप्शन ए सही है। तो।